नाट से भी ज़्यादा डिस्टिक में एलेट दिया गया है नमस्कार बहुत स्पाकता आप सभी का मैं हूँ आपके साथ पृतिकल सिंग आप देख रहे हैं नमस्कार मैं रिवा प्रसाथ तो इस वक्त जो गुजरास से तस्वीरी आनी शुरू हुई है वो बेहत भयावा तस्वीरी है इस लिहाज से क्योंकि तमाम टीमों के तैनाती के बाद भी जो भयावा तस्वीरे हैं वो समंदर की उची-उची लहरे हैं मौसम का बदलना है और 23 बारिश है जैसे जैसे विपोर्जोय आगे पहुंचता चला जा रहा है वैसे वैसे समंदर में उची लहरे उच रही है लोगों को आला कि सुरक्षिक जगों पर जरूर पहुंचा दिया गया है लेकिन यह कहा जा रहा है कि इसमें पेडों को नुकसान पहुंच सकता है बिजली के खंबे टूप सकते हैं और इसी वज़े से बिजली भी बाधित हो सकती है आला कि सुरक्षा के इंतजाम NDRF की टीमो, SDRF की टीमो, कोजगाड उसका भी की तैनाती कर दी गई है बलकुर युद्सतर पर तैयारियां तेस कर दी गई है खुद कई क्याबिनेट की बेचेक विलाए गई है हाला कि कहाँ यह जा रहा है कि तक्यारिया पूरी तरीके से पुकता है जस्वीद ग्राउंड जीरो से लगता मौजूद है जस्वीद क्या कुछ तस्वीरे अभी तक की? बिल्कुल रितिका मैं आपको Ground Zero से तस्वीर दिखाती हूँ मैं इस वक्त मजूत हूँ वारका में गोमती घाट पर और देखिए जो चक्रबाद विपरजॉय है इसने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया है यह मैं इसने कह रही हूँ बारिश यहाँ पर शुरू हो चुक क्योंकि गोमती घाट पर इस वक्त कोई भी आपको नजर नहीं आ रहा होगा 10-15 फीर की लहरे हैं और आप देखेंगे कि सभी के तो यहाँ पर हवा जो है काफी तेज है और जो तुफान का असर है वो आप देखना शुरू हो चुका है क्योंकि तुफान बिलकुल भी कमज पीरे आपको दुफाएं आप देखेंगे कि जो समंदर का रंग है वो तो बदल चुका है लहरे उपान पर है और यह सीडियों को पार करते हुए लहरे आगे भी आ रही है और ऐसे में यहाँ पर जो तटी इलाके हैं महां से लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचा जो गुजरात की मंदरगा का अंगला में आया था जिसमें एक हजार से जादा लोगों की जान कई थी ऐसे में यह अभी जो तूपान है यह भी सीवर कैटेग्री में है यानि कि खत्रा लगतार बना हुआ है हम लोग ग्राउंड फीरो पर नौजूद है ज्वारका में इस एक्स्क्लूजिव तस्वीरे डेंजर नहां पर लिखा हुआ है कि इस तरीके से यहां पर लहरे जो है अब अपना विक्राल रूप ले चुकी है समुद्र में हल्चक बढ़ चुकी है जानकार ये बताते हैं कि जो समुद्र की सथा पर तास्मान में जो बढ़ातरी हुई ह ग्लोबल वामिंग की वजह से इस वजह से जादा चक्रवात आ रहे हैं गुजरात में अगर हम पिछले पांच सालों में बात करें तो ये चौथा तुपान होगा क्योंकि 2020 में जो तुपान आये था मिस्टर कुसके बाद 2021 के तुपान की बात करें अब ये विपोर जॉय जिसका असर दिखना शुरू हो चुका है हमारे तुमाम सहोगी ग्राउंगीरों पर भी मौजूद है जो पलपल की जानकारी हम तक होचाएंगे हम रुप करते हैं मेरे सहोगी जनक का जो इस वक्ति कच्छी से हमारे साथ लाई मौजूद है जनक आप महां से क्या तस्वीर दिखाने बाले हैं क्योंकि द्वारका में तो असर दिखना शुरू हो चुका है अब बिल्कुल जस्पिन देखें मैं अभी कच के पिंगलेश्वर में हूँ और यहाँ पर तेज हवाय चलनी शुरू हो गई है जो देवबुमी द्वारका में सिती है रेड अलेट पे हैं बिल्कुल का अच्छ मैं भी रेड अलेट है आपको कुछ तस्वीर दिखा देता हूँ यह जो सामने पेड देख लिए यह तेज हवाय की सद तक है उससे अंदाजा लगेगा दरसल यह पिंगलेश्वर सबसे अबडासा का सबसे आखरी गाउं इसके बाद समुन्दर शु आएंगे देखिए यहां पर बारिश शुरू हो चुकी है और यहां पर पिंगलेश्वर में तेज हवाय किस हद तक चल रही है इससे आपको अंदाजा लगेगा और तेज हवायों में यहां खड़े रहे पाना मुश्टिल हो जा रहा है चुकि बारिश लगातार इस यहां पर हो रही है और रेड अलेट होने के चलते आज मौसम विवाग में बज़ता है कि मारी से बारी बारी यहां पर होगी और ऐसे मैं लोगों को यहां से इवेक्योट कर दिया गया है जहां तक पुरे गुजरात की बात की जाएं तो 37,000 से ज्याना लोगों को सुरक्शित पर हमारे सेयोगी मौजूद है अब हम चलते हैं मुंबाई अपने सेयोगी दिवाकर के पास दिवाकर यहां पर तो असर देखना शुरू हो चुका है खड़े होना भी मुश्किल हो रहा है इस वक्त वहां पर क्या स्थिती है देखिए जस्प्रित जहां तक है केंद्र भले गुजरात हो चक्रवात का लेकिन मुंबाई में भी खास तोर पर असर देखने को मिल रहा है समुद्र में जबरदस्थ हल्चल इस वक्त में तस्बीर दिखाऊं तो जबरदस्थ गेटवेप इंडिया पर इस वक्त की दूसरी एहम चीज की क्योंकि मौसम विभाग का इलर्ट है इसलिए बीमसी ने साब तर पर सभी पीचों को पुई तरह से बंद कर दिया है वहाँ पर किसी के भी जाने की मनाई है और आप तस्बीरों में अंदाजा लगाई है कि इस तरह की हल्चल इस वक्त गेटवेप इ सब्सक्राइब कर देख सकते हैं उपान पर है क्योंकि अब जो लहरों लहरे हैं वो 20 फीट लहरे उची उप रही है और यहां पर धुंदा नजर आ रहा है क्योंकि यहां पर विजिबिल्टी भी काफी कम हो चुकी है ऐसे में यहां पर अब टीमों की तनाती बढ़ चुकी है क्योंकि एक्सपर्स इंदा रहे हैं कि जब यह कल इसका लैंटॉल होगा लैंटॉल का मतलब यह कि जभ तूफान बीपर जाए यहं पर तको फारी नुकसान हो सकता है जन्हानी हो सकती है इसको लेकर कि यहां पर यहां से तस्मीर से आपड़ह आप देखिन डंजर निक ticks तो कि यह जो दुकाने हैं जो छोटी यहाँ पर चाय की दुकाने थी, कुछ पानी खानी पीने की दुकाने थी, वो भी पूरी तरीके से यहाँ पर बंध है और जो हवा की रफ्तार है आप तमझे कि आज जो हवा की रफ्तार है वो 35 किलोमीटर प्रती घंटे से 150 किलोमीटर तक रहेगी तो उस वक्त मनजर क्या होगा हम लोग ग्राउंड जीरो पर मौजूद है क्योंकि यहां पर रेड अलट है ऐसे में हम भी साथधानी से आप तक तक पहुंचा रहे हैं मेरे तमाम सही होगी इस वक्त ग्राउंड जीरो पर बने हुए हैं अब हम चलते हैं स्वीट आगे की तरफ आ गई हैं आप जड़ा देखिए किस तरह से समुंद्री लहरे उफान पर हैं और लगातार सुभा से हवाई बहुत तेज हो गई है और देखिए एक और चीज़ हम दिखाना चाहेंगे यह जो पूरा इस्ट्रक्चर देख रहे हैं अबसे थोड़ी एक सोपचास एक सोपचास पृति घंटा की रफतार से कल यह पहुंचेगा तो यहां के स्थितिया आप समझे और जरा यहां आप देखिए यहां जो लहरे हैं किस तरह से उवान पर इस पूरे इलाके में हैं माटवी बीच आपको बता दे कि 20 गाउं यहां से खाली करा दि यह देव भूमी है और यहां पर भगवान द्वारकदीश के मंदिन में दो धज भज भी पहराए गए हैं मानता यह है कि बड़ी से बड़ी आपदा भी पेल हो जाती है यानि कि आपदा का असर नहीं होता है ऐसी मानता है और यहां के लोग भी यहीं उमीद कर रहे हैं ले देखें देखें यहां पर अपना जस्परीत यहां तेज बारिश शुरू हो चुके है आप यहां से देखें हवाओं का रूख जिस तरीके से देख लिए और इतनी तेज बारिश यहां पर कल भी यह बारिश नहीं थी यहां पर और तेज हवाएं के साथ यहां पर चलना श से देखे रियाद आप चलेगा नीचे आगर आप देखेंगे किस तरीके देज हवाय चल रही है बारिश और उससे अंदर लग पाएगा यहाँ पर 114 लगा दी गई है कोई भी व्यक्ति यहाँ पर मौजूद नहीं है और लगातार तेज हवायों के साथ बारिश हो रही है औ और अभी तो कल दो पहर के बाद साइक्लोन हिट करेगा इसी के पहले यह स्थितिया पंदादा लगा लिजिए जस्पीट इसके बाद क्या स्थिति होगी तेज हवायों के साथ अभी यह लगब पचास से साथ किलोमेटर प्रतिगंडे की रफ्तार से तेजवाय चल रही है जो बढ़ कर दीरे दीरे वो 100 तक जाएंगी और कल 135 और 135 के मीच में जब हिट करेगा तब यह होगी ठीक है जनक आप रहिए हमारे साथ एक बस फिर से मैं तस्वीरे दिखा देती हूँ क्योंकि देखिए हम लोग टॉप पर आ चुके हैं साथानी बरत्ते हुए आप डेखेंगे इस तरीके से यहां पर यह वाइड एंगल से हम आपको नियूज देटीन इंडिया पर तस्व दिखाए कितना जादा उपान एज यहां पर समद्र में हाल चल शुरू हो चुकी है यानि कि यह संकेत भी है जैसा कि मौतों विभाग का अनुमान था यह बिल्कुल तही तावित हुआ है यहां पर इस वक्त भारी बारे शुरू हो चुकी है रपतार भी बढ़ चुकी है और ऐसे में जो देव भूमी द्वारका है, वहाँ पर प्रशासन की इंतिजान तो हैं, तटी इलाकों से सटे हुए लोग अब तुरक्षित इलाकों में पहुच गए हैं, आप यहाँ पर देखेंगे जो शद्धालों से घुल्जार यहाँ पर यह गोंती घाट हुआ करता थ और हमारे समान से योगी इस वक्त Ground Zero पर हमारे साथ मौझूद हैं, एक एक करके हम उनके पास जा रहे हैं, अंकित इस वक्त आप सोमनात में मौझूद है, महाँ पर प्रशासन की क्या तैयारी है और इस वक्त महाँ पर मौसम कैसा बना हुआ है? जी, पिछले तीन दिन के मुकाबले अभी जो हवाए हैं वो काफी तेज चल रही है, दूसरी और की देश का प्रथम जियोतिलिंग यहाँ पर सोमनात महादेव है, वो विराजमान है, सोमनात महादेव ट्रस्ट की और से भी, मैं केमेरामेन को कहना चाहूँगा कि वो यहा साइकलोन आ रहा है, उसके तहट लोग अभी दर्शन करने ना आए, लोगों को डिजीटल माद्यम से दर्शन करने की जो सुचनाए है, जो विननती है, रिक्वेस्ट है, जो की जा रही है, दूसरी और से यहाँ पर जो रेलवे की जो सुविदा है, भक्त जन है, जो की कुछ ट्रेन है, जो रद की गई है, उसके तहट भी लोगों को यहाँ पर आना मुश्किल हो चुका है, साथी में बात करें तो जिस तरीके से सोमनाथ ट्रस्ट ने अपील की है, उसी के चलते हुए भक्त जन है, वो भी सोमनाथ आ नहीं रहे, दूसरी और यह समंदर की जो लहरे है, वो भी देखने को मिल रही है, कि 20 से 25 फूट उची जो यह समंदर की लहरे है, वो यहाँ पर उठ रही है, साथी में मैं केमरामेंट को कहना चाहूँगा, कि वो यहाँ की जो शिवलिंग है, जिसका यहाँ पर बहुत बाग्यता है, आप रहे हुँनाए साथ देखें, यह बात सच है कि हवा जो है, वो फिलहाल यहाँ पर अगरम कच के कांडला में में मौजूद हूँ, जहाँ पर 80 से 90 किलोमीटर प्रती गंटे की रफतार से जो है, वो हवा चल रहे हैं, लेकिन शुरूआत मैं तस्वीरों के साथ कर रहे हुए, देखें, यह वो क कांडला पोर्ट है, जहां से रोजाना हजारों की संख्या में जो है, लोग यहां पर पहुचते हैं, सलानी यहां पर पहुचते हैं, लेकिन आज यहां पर संनाटा पसरा हुए, यह जो मेरे पीचे के आप शिप्स दरसल देख पार हैं, यह वो शिप्स हैं, जिन क्योंकि और अधीकार्यों से बादचीत हुई है। उन्होंने सीधे तॉर पर कहा कि देखे बाराव बजे के बाद जो है। जो पिलाल लहरे है वो शांत होती हुई नजर नहीं आ रहे है क्योंकि जहां पर जस्पीत आप मौजूद है द्वारका में आज वहां पर जो है यह चक्रवाती तूफान पहुचना था और कल जो है कहा जा रहा है कि कल 15 जून का जो दिन है वो बहुत महत्पूर है क्योंकि कल जो हो सकता है कि गुजरात में बहुत स्वीरे दिखा देती हूँ निजर अगर आप देखेंगे तो यहां पर किस तरीके से जो तुफान वेपर जॉई दस्तक देने वाला है एहम बात यह है कि जो तुफान की रफ्तार्ती वो कम नहीं हुई है और द्वारका से अगर हम व द्वारका से थोड़ी धूर पर है ऐसे में कल यह दस्तक देगा और जो मौसम विभाग का अनुमान था वो अभी तक सही साबित हुआ है आप यह देख सकते हैं किस तरीके से यह तुफान जो की परेशानी का तबब बना हुआ है लेकिन गुजरात सबकार ने पूरी तयार की है कंट्रोल रूम पर यहां पर नजने रखी जा रही है पलपल की अपडेट दी जा रही है मुखे मंत्री को इसके अलावा जो गुजरात के घृरी राच्जी मंत्री है हर्शित सांग्वी उनको यह द्वारका की जिम्मदारी स्वापी गई है धर्मनगरी है लोगों की विष्वास ही है भगवान के प्रती भगवान द्वारकादीश के प्रती क्योंकि जब मैं आप से कुछ देर पहले मंदर में बहुंची तो कुछ रधालू जो यहां पर पहुँचे वो दर्शन करके लोट रहे हैं कि यहां तक आए हैं तो आईसे मैं भगवान आते रहेंगे अब हुम चलते हैं मेरे सेहोगी जावेद के पास जोड़ा है